आज मैं आपके सामने maths का एक क्वेश्चन लेकर आई हूँ। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, findthevalueofx। हमें यहाँ पर देखिए एक इक्वेशन दी हुई है, आप देख सकते हैं x minus four और यहाँ पर होल ब्रैकेट लगा के पावर दिया हुआ है इक्वल टू x का पावर फोर। तो हमें यहाँ पर इस x की वैल्यू फाइंड करनी है और यहाँ पर चेक द सॉल्यूशन से, और यहाँ पर जो x की जो वैल्यू आएगी उसे हमें चेक करके भी देखना है कि इस x की जो वैल्यू आई है वो सही है कि नहीं। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। मैं पेज को ऊपर करती हूँ। हमारा जो इक्वेशन दिया हुआ है वो इक्वेशन दिया हुआ है यहाँ पर x, x minus four whole bracket लगा के पावर फोर दिया हुआ इक्वल टू एक्स का पावर फोर, ये इक्वेशन दी हुई है। अब चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। मैं पेज ऊपर करती हूँ। तो अब देखिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर क्या दिया हुआ है x minus four whole bracket लगा के power four equal to x का पावर फोर, ठीक है। तो ये इसका साइन क्या है, एक्स का पावर फोर, इसका साइन क्या है पॉजिटिव। हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स के पावर फोर को एल एच एस साइड में लेकर आएंगे। तो देखिए ये क्या है, एक्स माइनस फोर पर होल ब्रैकेट लगा के पावर फोर दिया हुआ है, ये प्लस एक्स का पावर फोर इधर आएगा तो माइनस एक्स का पावर फोर हो जाएगा इक्वल टू, अब ये इधर आ गया तो यहाँ क्या बचेगा, जीरो बचेगा। अब हम देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ये हो जाएगा हमारा x minus four whole bracket, अब ये पावर फोर जो दिया हुआ है इस पावर फोर को हम तोड़ के टू इंटू टू तो लिख ही सकते हैं, लिख सकते हैं ना, माइनस ये क्या है एक्स, यहाँ पर भी जो पावर फोर दिया हुआ इसको हम टू इंटू टू तो लिख ही सकते हैं, ठीक है, इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए पावर एक्सपोनेंट का एक फॉर्मूला है कि अगर x का पावर m इंटू एन है यहाँ पर, तो ये हो सकता है x का पावर, ये m को x के साथ पावर में लगा देंगे और ये जो n है इसको होल ब्रैकेट लगा के ब्रैकेट के बाहर पावर में n लगा देंगे, ठीक है। तो ये वाला फॉर्मूला हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो मैं पेज को थोड़ा ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, इसको मैं दूसरे कलर से समझाऊं। यस, ये जो टू है ना यहाँ पर इसको m मान लीजिए और इसको n मान लीजिए। यहाँ पर देखिए जो m n दिया है ना, तो मैंने यहाँ समझाने के लिए m और n लिख दिया। तो ये जो टू है ना m, इसको हम क्या करेंगे, x minus four जो दिया हुआ है ये वाला जो m to है इसको इसके साथ लगा देंगे और ये जो टू है जिसको कि मैंने n माना है इसको मैं होल ब्रैकेट लगा के ये यहाँ पर देख सकते हैं ये जो n है ये क्या है, होल ब्रैकेट लगा के पावर एन लगाया बाहर ना, तो उसी तरीके से ये जो ये टू है जिसको कि मैंने एन माना है समझाने के लिए, इसको मैं होल ब्रैकेट लगा के इसको मैं बाहर लगा दूंगी। और वैसे भी ये पावर टू और ये पावर टू आपस में इंटू होकर टू टू जब फोर, यही तो चीज आएगी, सेम यही टर्म तो आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये बस मैंने यहाँ पर लिखा है ताकि यहाँ पर आगे हम चल के इसमें फॉर्मूला लगा के इसको सेट कर सके, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस। अब यहाँ पर भी वही चीज करेंगे, यहाँ पे एक्स लिखिए और ये जो टू है इस एक्स के साथ लगा दीजिए पावर में, और ये जो टू है इसको क्या कीजिए ब्रैकेट लगा के बाहर लगा दीजिए टू। ये आपको समझ में आया, इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब यहाँ मैं पेज को ऊपर कर रही हूँ। अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर, यहाँ मैं, मैं क्या करती हूँ उसको समझाने के लिए मैं पहले तो मैं इसको ये वाला ब्रैकेट हटा दूँ, ठीक है, ये वाला ब्रैकेट हटा दूँ और यहाँ पर ये इस तरीके से, हाँ ये लगाइए, ठीक है। अब यहाँ पर ये वाला ब्रैकेट लगा के इस तरीके से, ये आपको समझ में आ रहा है ना। तो ये टू टू तो आपस में इंटू होकर अगेन वही फोर ही हो जाएगा, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ये जो बड़ा वाला ब्रैकेट है ना, इसको मैं दूसरे कलर में कर देती हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। ये बड़ा वाला ब्रैकेट जो है ब्लैक कलर में मैंने कर दिया है और ये जो पावर दिया हुआ है इसको मैं रेड कलर में कर दे रही हूँ। ये आपको समझ में आया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये जो ब्लैक कलर का जो ब्रैकेट है और यहाँ पर जो ब्रैकेट, इनके अंदर देखिए, ठीक है, तो ये वाला जो टर्म है पूरा, ठीक है, इस पूरे को ये वाला टर्म और ये, ये वाला पूरा टर्म, ठीक है, इस ये वाला जो टर्म है इसको आप ना क्या कीजिए, इसको कैपिटल ए मान लीजिए, इसको आप कैपिटल ए मान लीजिए, ये वाला पूरा टर्म जो है एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, और ये जो ब्लैक ब्रैकेट के अंदर जो एक्स स्क्वायर है इसको कैपिटल बी मान लीजिए। नहीं भी मानेंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन थोड़ा समझाने के लिए मैं आपको, ताकि थोड़ा आपको समझ में आए कि यहाँ क्या फॉर्मूला लगेगा, तो ये थोड़ा सिंपल भी लगेगा इक्वेशन, ठीक है। तो इस पूरे को मैंने, ये पूरे को मैंने क्या ए माना है, तो इसके जगह कैपिटल ए लिखिए, और यहाँ पे क्या है ब्लैक कलर का ब्रैकेट है ना, तो इस तरीके से लगाइए माइनस, और इस पूरे को मैंने क्या माना है, बी माना है, तो यहाँ पे इस पूरे को बी लिखिए, कैपिटल बी, और यहाँ स्क्वायर इक्वल टू जीरो। ये आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये देखिए एक फॉर्मूला बना कि नहीं, फॉर्मूला बना, किसका फॉर्मूला बना, ये देखिए, ये है कैप, ये ए कैपिटल ए बोलिए या मैं सीधे ए बोल दूं, ए स्क्वायर माइनस ये बी स्क्वायर फॉर्मूला बनना है ना, तो ये सिंपल आपका इसके फॉर्मेट में है कि नहीं, A square minus B square के फॉर्मेट में, जो कि होता है ए माइनस बी ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो बिल्कुल यहाँ पर क्या है, स्मॉल ए है, यहाँ पे कैपिटल ए है, यहाँ पे स्मॉल बी है, तो यहाँ कैपिटल बी है, तो फॉर्मूला तो यही वाला लगेगा यहाँ पर। तो ये इसमें फॉर्मूला लगाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, capital A minus B bracket और कैपिटल ए प्लस बी, यही तो फॉर्मूला बनना है ना, ये हो गया। तो अब हम यहाँ पे जो कैपिटल ए और बी माने हैं ना, इसकी जगह रखिए आप, जो वैल्यू मैंने इसको लेट माना था, मैंने कैपिटल ए को क्या माना था, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर रखिए आप इस कैपिटल ए की जगह क्या माना था मैंने इसको, एक्स, ये ए के कैपिटल ए को क्या माना, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, ये तो ए है, फिर क्या माइनस, ये बी है, बी हमारा क्या है, ये है एक्स स्क्वायर, यहाँ लिखिए। अब ये ग्रीन वाला ब्रैकेट है ना, तो यहाँ पर इस तरीके से लगा दीजिए, ये हो गया ए माइनस बी, ठीक है ना। यहाँ पे भाई हमको वैल्यू तो रखनी है ना जो हमने माना था ए और बी। अब यहाँ पे देखिए ए है कैपिटल ए, जो कि मैंने क्या माना था, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, फिर क्या है प्लस बी, बी हमारा क्या है एक्स स्क्वायर, ये समझ में आया ना।
तो यहाँ लेट ए और बी नहीं मानेंगे तो भी तो हमारा यही चीज़ आएगा। थोड़ा सा बस समझना है कि यहाँ फॉर्मूला किसका बना है, ठीक है ना। तो यहाँ जो मेन फॉर्मूला जो यूज हुआ है ना वो हमारा A square minus B square लगा है यहाँ पर। ये अब आपको समझ में आ गया। अब देखिए हम आगे क्या करेंगे, ये देखिए ग्रीन वाला जो ब्रैकेट है, ये जो ब्रैकेट है इसके अंदर क्या है, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर। तो ये, ये बिल्कुल A minus A minus B का होल के फॉर्मूले में, फॉर्मूले में सेट हो गया। यहाँ पर इसमें ये वाला फॉर्मूला लगेगा जो कि होता है A square minus two A B plus B square. तो यहाँ इसमें लगा दीजिए। तो आप ये वाला पहले ब्रैकेट लगाइए, इसमें फॉर्मूला लगा रहे हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, वो होता है A square minus two A B plus B square. तो ये क्या हो जाए, ए स्क्वायर यानी कि X square minus two A B, तो टू इंटू ए क्या है, एक्स है, और बी हमारा क्या है यहाँ पर फोर है, प्लस बी स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है फोर है, तो फोर का स्क्वायर। समझ में आया। फिर क्या है माइनस, ये माइनस और ये एक्स स्क्वायर, तो हम लिखेंगे ना, यहाँ पर लिख दिया। फिर ये ब्रैकेट लगाइए, मैं इसको थोड़ा सा यहाँ से इरेज कर दूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये क्या है, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, यहाँ पर भी वही फॉर्मूला लगेगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो ये क्या आ जाएगा X square minus two into A क्या है एक्स, और बी हमारा क्या है, देखिए इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। प्लस बी स्क्वायर, तो बी हमारा क्या है फोर, तो फोर का स्क्वायर, ये बी स्क्वायर हो गया। फिर क्या है प्लस एक्स स्क्वायर, तो plus X square equal to, देखिए यहाँ पर जीरो था ना, यहाँ मैंने लिखा नहीं था, equal to zero, yes equal to zero. ये आपको समझ में आया, मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। ये देखिए जीरो लिखा हुआ है, मैं इसको और अच्छे से बना दूँ, ये हमारा जीरो है, ठीक है। तो अब देखिए इसको ओपन कीजिए तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस इसको इंटू कीजिए टू फोर जा एट, एट एक्स प्लस फोर का स्क्वायर यानी कि फोर फोर सिक्सटीन, और ये क्या है माइनस एक्स स्क्वायर। ये आपको समझ में आया। अब ये ब्रैकेट लगाइए, क्या है X square minus four two जा एट, एट एक्स हुआ, प्लस फोर फोर जा क्या हो जाएगा सिक्सटीन, और ये क्या है plus X square equal to zero. ये आपको समझ में आया। अब देखिए ये एक्स स्क्वायर और ये माइनस एक्स स्क्वायर कैंसिल, तो यहाँ पे क्या बच रहा है minus eight X plus sixteen बच रहा है, ठीक है। ब्रैकेट में ब्रैकेट यहाँ लगाई, ये क्या है एक्स स्क्वायर और ये प्लस एक्स स्क्वायर, इसका भी साइन प्लस है तो प्लस प्लस क्या हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दो बार रिपीट हो रहा है एक्स स्क्वायर स्क्वायर। फिर ये क्या है माइनस एट एक्स और ये क्या है plus sixteen equal to zero. ये आपको समझ में आया। अब देखिए यहाँ पर आप यहाँ देख सकते हैं कि दो ब्रैकेट लगे हुए हैं, एक ये है ब्रैकेट, दूसरा ये है, और इनके बीच में है इंटू का साइन, और इन दोनों ब्रैकेट के बीच प्रोडक्ट का साइन है, तो इन दोनों का प्रोडक्ट जीरो के बराबर है। आप देख सकते हैं इक्वल टू जीरो, इसका मतलब ये है या तो minus eight X plus sixteen, या तो ये वाला जो होगा जीरो के बराबर होगा, और या तो फिर ये वाला ब्रैकेट के अंदर जो है ये जीरो के बराबर होगा। ऐसे ही ना सॉल्व करते हैं, अपने लोअर क्लासेस में ऐसे किया है ना, दोनों में से कोई एक जीरो के बराबर होगा तभी तो इनका प्रोडक्ट जीरो आया है। तो अब देखिए यहाँ पर ये वाला जो ब्रैकेट है minus eight X plus sixteen equal to zero, तो यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये माइनस एट एक्स जो है आर एच एस साइड में ले जाएगा, और ये सिक्सटीन यहीं पर रहेगा equal to minus eight X इधर जाएगा तो प्लस एट एक्स हुआ। ये आपको समझ में आया।
ठीक है, तो अब यहाँ पर देखिए sixteen equal to eight x है, ये एट और एक्स इंटू इसमें इंटू का साइन है, तो एक्स की वैल्यू क्या निकलेगी, एक्स की वैल्यू क्या है, ये एट सिक्सटीन के डिवाइड में चला जाएगा, तो यहाँ से टू आया, तो एक्स की वैल्यू हमें यहाँ पर क्या मिली, टू मिली, तो एक एक्स की वैल्यू हमें टू मिली। ठीक है, जब हमने इस ब्रैकेट ये minus eight x plus sixteen इसको सॉल्व किया तो यहाँ से एक्स की वैल्यू टू मिली। अब इसको सॉल्व कीजिए, ये दूसरा वाला ब्रैकेट, दूसरा वाला ब्रैकेट हमारा क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है two x square minus eight x plus sixteen equal to zero, ये दिया हुआ है। अच्छा ये टू है, ये एट है, ये सिक्सटीन है, ये तीनों नंबर टू के टेबल में आता तो टू कॉमन निकाल लीजिए, तो अंदर देखिए यहाँ से टू कॉमन निकाला तो यहाँ एक्स स्क्वायर बचा माइनस, ये टू के टेबल में एट कब आता है फोर टाइम्स, तो फोर और ये एक्स लिखिए प्लस टू के टेबल में सिक्सटीन कब आता है एट टाइम्स, ठीक है, इक्वल टू जीरो। ये आपको समझ में आया। ठीक है, अब पेज ऊपर कीजिए, यह अब देखिए यहाँ पर ये टू है और ये ब्रैकेट इनके बीच में इंटू का साइन, तो हम टू को जीरो के साइड लेकर आएंगे। तो देखिए ये वाला पहले लिखिए एक्स स्क्वायर, ये तो यहीं पर रहेगा, x square minus four x plus eight equal to zero. अब ये टू इंटू में है, यहाँ जीरो के साइड आएगा तो इसके डिवाइड में चला जाएगा टू, तो जीरो अपॉइंट टू जीरो के बराबर हो जाएगा। ठीक है, देखिए एक हमें एक्स की वैल्यू टू मिल चुकी है। ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर हमारे हमारे पास क्या है, x square minus four x plus eight equal to zero ये आया। ठीक है, अब इस इक्वेशन पे ध्यान दीजिए, x square minus four x plus eight equal to ये क्या है हमारा जीरो आया है। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि ये x square minus four x plus eight ये किसका फॉर्म में, फॉर्मेट में, ये हमारा एक ये किस टाइप का इक्वेशन है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। ये क्या है हमारा quadratic equation, x square minus four x plus eight equal to zero, ये हमारा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमारे पास रहता है तो हम वहां पर उस इक्वेशन को सॉल्व करके क्या लाते हैं, एक्स की वैल्यूज फाइंड करते हैं। तो यहाँ पर तीन मेथड होते हैं, फैक्टराइजेशन मेथड होता है, दूसरा आपका जो होता है वो होता है आपका कंप्लीटिंग the square method, और तीसरा जो होता है क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड होता है। ठीक है, तो मैं बाय क्वाड्रेटिक फार्मूला, क्योंकि ये देखिए फैक्टराइज होगा नहीं, जो कि आपने लोअर क्लासेस में आपने किया होगा, ईजी वे में जो फैक्टराइज करते हैं वो यहाँ पे होगा नहीं, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्वाड्रेटिक फार्मूला के हेल्प से इसका हम x की वैल्यू यहाँ पे फाइंड करेंगे। तो क्वाड्रेटिक फार्मूला से कैसे हम निकालते हैं, जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जनरल फॉर्मेट होता है वो होता है a x square plus b x plus c equal to ये ये होता है जीरो। तो यहाँ पर क्वाड्रेटिक फार्मूला के हेल्प से एक्स की जो वैल्यू होती है वो होती है minus b plus minus b square minus four a c upon two a, ये होता है minus b plus minus b square minus four. इस तरीके से एक्स की वैल्यू फाइंड करते हैं। अब यहाँ पर ये जो एक्स की वैल्यू में आप देख सकते हैं ये बी है, ये ए सी है, तो ये क्या है, ये कहाँ से, पहले हमें ये पता करना होगा, तो हम कैसे निकालेंगे। तो जो हमारा इक्वेशन आया है x square minus four x plus eight equal to zero, इसके नीचे जस्ट आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन लिखिए a x square general format जो होता है plus b x plus c equal to zero. ठीक है, ये एक्स स्क्वायर है तो इसके साथ तो वन तो इंटू हम कर ही सकते हैं। अब कंपेयर करिए तो यहाँ से हमें ए की वैल्यू मिलेगी वन, और यहाँ पे कंपेयर कीजिए तो बी की वैल्यू क्या मिलेगी, देखिए साइन के साथ लेना है, यहाँ पर फोर का साइन क्या है, निगेटिव है, तो बी की वैल्यू आएगी माइनस फोर और यहाँ पर सी की वैल्यू जो आ रही है वो आ रही है एट। तो ए बी सी की वैल्यू मिल गई, तो इसमें हम रख देते हैं, यहाँ पर तो हमें एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको, पेज ऊपर करते हैं। तो एक्स की वैल्यू निकालने का क्या तरीका है, मैं दूसरे कलर से समझाऊं, वो है फॉर्मूला क्या है, biquadratic formula, minus b plus minus b square minus four a c upon two a, ठीक है, इक्वल टू, देखिए फॉर्मूले में माइनस है माइनस लगाइए, बी, बी की वैल्यू कितनी है, देखिए माइनस फोर है, तो माइनस फोर है तो ब्रैकेट में लिखिए, फिर क्या है प्लस माइनस अंडर रूट, ये क्या है बी स्क्वायर, तो बी की वैल्यू क्या है माइनस फोर, अब क्योंकि बी स्क्वायर है तो होल ब्रैकेट लगा के स्क्वायर लगाइए, माइनस फोर ए सी, तो फोर इंटू ए की वैल्यू कितनी है वन, सी की वैल्यू कितनी है एट है, अपॉन ये क्या है टू ए, तो टू इंटू ए की वैल्यू कितनी है वन, ये लिख दिया। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ये मैंने पेज ऊपर किया, इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एक्स की वैल्यू मिलेगी, एक्स इक्वल टू ये क्या हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, तो ये हो जाएगा फोर, फिर क्या प्लस माइनस, तो प्लस माइनस अंडर रूट, ये देखिए माइनस फोर का होल स्क्वायर, तो माइनस फोर का होल स्क्वायर है तो माइनस को दो बार इंटू करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, फोर को दो बार इंटू करेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन, यही होगा, ठीक है। फिर ये माइनस, ये देखिए फोर, ये तीनों इंटू करेंगे तो थर्टी टू आएगा, अपॉन नीचे टू वन जा टू हो जाएगा, ये आपको समझ में आया। तो ये हो जाएगा four plus minus under root, देखिए ये प्लस प्लस माइनस माइनस, तो थर्टी टू में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ये आपका आएगा माइनस सिक्सटीन आएगा, क्या आएगा माइनस सिक्सटीन अपॉन टू, ये आपको समझ में आया, ठीक है। तो अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, तो ये हो जाएगा x equal to four plus minus, अब देखिए माइनस सिक्सटीन है ना, तो माइनस सिक्सटीन को हम माइनस वन इंटू सिक्सटीन तो लिख सकते हैं, दोनों को इंटू करेंगे तो माइनस सिक्सटीन ही आएगा, ठीक है। तो जस्ट वन इंटू कर दिया, ठीक है, इक्वल टू, अब देखिए हो जाएगा four plus minus under root, ये देखिए ये सिक्सटीन है और ये माइनस वन है, तो यहाँ सिक्सटीन लिखिए इंटू, और ये जो माइनस वन है ना इसको ब्रैकेट के अंदर लिखिए इस तरीके से अपॉन टू। ये आपको समझ में आया। मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, यह क्लास टेंथ का जो है maths यूज हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो x equal to four plus minus under root, अब देखिए यहाँ सिक्सटीन पर भी अंडर, ये सिक्सटीन और ये माइनस वन, ये क्या है माइनस वन है ना, इन दो, इस इन दोनों, ये सिक्सटीन एक नंबर है, दूसरा माइनस वन, इस दोनों पर अंडर रूट लगा हुआ है, क्या लगा हुआ है अंडर रूट लगा हुआ है ना, तो हम इसको अलग अलग सिंग अलग अलग रूट लगा के तो लिख ही सकते हैं ना। हम क्या करेंगे, सिक्सटीन को अलग लिख दिया रूट में, और ये क्या है, ये देखिए माइनस वन लिखा, मैं इसको थोड़ा और साफ लिख दूं, ये क्या है हमारा माइनस वन, सिक्सटीन को अलग रूट में लिख दिया और माइनस वन को अलग रूट में, इस तरीके से तो हम लिख ही सकते हैं ना, अपॉन टू, ठीक है। तो ये देखिए क्या हो जाएगा four plus minus root sixteen. अब देखिए ये कॉम्प्लेक्स नंबर आप अभी यहाँ क्लास इलेवंथ का यूज हो रहा है, जो ये रूट माइनस वन होता है ना, अगर अंडर रूट के अंदर माइनस वन है तो ये आई के बराबर होता है, आई को बोलते हैं आयोटा, तो ये इसके जगह हम क्या लिख देंगे, आई लिख देंगे। ध्यान दीजिएगा रूट के बाहर लिखना है आई, ठीक है, अपॉन टू। ये आपको समझ में आया। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है ये, क्लास जो है आपका टेंथ और इलेवंथ का जो है यहाँ पर कुछ यूज हो रहा है, तो ये हो जाएगा फोर प्लस माइनस। अब देखिए रूट सिक्सटीन, तो रूट सिक्सटीन क्या होता है, रूट सिक्सटीन को हम फोर इंटू फोर तो लिख ही सकते हैं, फोर फोर सिक्सटीन होता है ना, डायरेक्ट ये रूट सिक्सटीन फोर ही के तो बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ आई लगाइए upon two equal to four plus minus, देखिए फोर का पेयर बनना है तो फोर बाहर आ जाएगा, रूट हट जाएगा, और ये आई यहाँ पे लिख दिया अपॉन टू, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये फोर है और ये फोर आई है, फोर और यहाँ नहीं ये फोर है और यहाँ पर ये फोर है, तो यहाँ से फोर हम कॉमन बाहर निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं ना फोर बाहर, क्योंकि फोर और फोर के टेबल में आता है तो बाहर निकाल दिया। तो ऐसे समझ लीजिए हमारे पास क्या आया, four plus minus four I ये आया ना, मैं इसको और अच्छे से समझा दूँ, ठीक है, डायरेक्ट ना करके एक स्टेप मैं और कर देती हूँ, ठीक है। तो ये एक्स की वैल्यू निकल ली है, एक्स इक्वल टू, अब देखिए ये फोर है तो फोर में हम इंटू वन तो कर सकते हैं ना, तो फोर इंटू वन लिखिए प्लस माइनस, ये फोर और आई है इनके बीच में क्या साइन है, आई का है, इंटू का साइन है, ठीक है, अपॉन टू। तो अब देखिए ये प्लस माइनस है, इसके दोनों साइड कॉमन क्या दिख रहा है, फोर फोर है ना कॉमन, तो बाहर निकाल दीजिए, तो अंदर क्या बचेगा, अंदर बचेगा ये वन प्लस माइनस, ये फोर तो बाहर चला गया, यहाँ क्या बचेगा, आई बचेगा अपॉन टू। अब देखिए ये टू आई फोर कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ टू आएगा, आएगा ना टू। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आई है, यहाँ पे एक्स इक्वल टू टू, देखिए ये टू से ये फोर कट गया टू आया, और ब्रैकेट में क्या है वन प्लस माइनस आई, और यहाँ पर देखिए ये प्लस माइनस आई है ना, तो यहाँ पर देखिए ये, ये टू क्या करेंगे हम, पहले यहाँ पर एक स्टेप और कर दें, ये ब्रैकेट खोलेंगे तो टू जो है इससे वन से भी इंटू होगा, आई से भी इंटू होगा, तो टू और वन को इंटू करेंगे तो टू, टू वन जा टू प्लस माइनस, फिर टू को आई से इंटू करें तो टू आई जा टू आई हो जाएगा, यही ना आएगा। तो देखिए एक्स की वैल्यू कितनी आई, two plus minus two i. तो यहाँ पर एक्स की देखिए दो वैल्यूज आएंगी, ये प्लस माइनस है ना, तो यहाँ पर दो वैल्यूज होंगी इसकी, एक पॉजिटिव मिलेंगे एक नेगेटिव में, तो एक पॉजिटिव मिलेंगे तो क्या आएगा टू प्लस टू आई, और दूसरी क्या वैल्यू होगी x की, x equal to to. अब ये प्लस माइनस एक बार प्लस में ले लिया, अब माइनस में लीजिए तो टू माइनस टू आई। तो यहाँ पर देखिए x की तीन वैल्यूज आई, एक शुरू में क्या आया था x का वैल्यू, x का वैल्यू शुरू में आया था टू, अब यहाँ पे एक दो वैल्यूज और आई है x की, एक आया x की वैल्यू टू प्लस टू आई और दूसरी क्या आई है टू माइनस टू आई, ठीक है। ये आई तीन वैल्यूज आई है ना, तो अब चलिए इनको चेक करते हैं। हमारा जो क्वेश्चन था वो था x minus four का power four equal to x का पावर फोर ये था, तो इसको एल एच एस मान लेते हैं और ये हमारा आर एच एस है, ठीक है। तो for x equal to two, पहले हम x की वैल्यू टू रख के देखेंगे, तो एल एच एस में यहाँ पर x की वैल्यू क्या रखेंगे, यहाँ पर टू, तो टू माइनस फोर और इस पर पावर फोर दिया हुआ इक्वल टू, यहाँ पर भी x की वैल्यू क्या रखेंगे टू, और पावर क्या है यहाँ पर फोर है। तो अब ये दोनों सॉल्व करेंगे, L H S R H S बराबर आ गया, तो हमारा ये जो x की जो वैल्यू आई है वो हमारा सही आया, ठीक है। अब देखिए टू माइनस फोर, तो इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस टू हो जाएगा, अब इस पर पावर क्या दिया फोर इक्वल टू, और ये क्या है टू का पावर फोर, ठीक है, माइनस टू का पावर फोर। तो यहाँ पर देखिए माइनस टू को दो पावर फोर का मतलब क्या है कि माइनस टू को हम दो चार बार लिखेंगे, यही ना मतलब है, लिख दिया इक्वल टू यहाँ पर टू का पावर फोर, इसको भी चार बार लिखेंगे ही ना मतलब है। तो अब इसको पूरा सॉल्व कीजिए तो ये देखिए ये चार बार माइनस है तो ये चारों माइनस इंटू होकर तो प्लस हो जाएगा, टू टू या फोर, फोर फोर या सिक्सटीन, उसी तरीके से इसको इंटू करेंगे तो सिक्सटीन आएगा। तो आप देख सकते हैं L H S R H S दोनों बराबर आ रहा है, तो ये हमारा चेक हो गया, यानी कि एक्स इक्वल टू टू ये हमारा सही आंसर आया एक्स की वैल्यू, ठीक है। अच्छा अब दो वैल्यू और है एक्स की, उसको भी चेक करके देख लेते हैं। तो पहला क्या है, दूसरा क्या है value two plus two y, ये देख लेते हैं, ठीक है। टू एक्स की value two plus two y रख के देखते हैं, for x equal to two plus two y, ये है ना। तो हमारा मेन क्वेश्चन क्या था, x minus फोर का पावर फोर इक्वल टू एक्स का पावर फोर, ये थोड़ा लेंथी होगा चेक करेंगे तो, ठीक है। तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स नंबर इलेवन जो, जो आपने पढ़ा है ना वो यहाँ यूज होगा। तो देखिए यहाँ पर x की वैल्यू हम क्या रखेंगे, टू प्लस टू, ये हमारा, इसको पहले एल एच एस मान लीजिए और ये हमारा क्या है आर एच एस। थोड़ा सा ये बड़ा होगा, इसमें जो सॉल्यूशन जो हम इसको सॉल्व करेंगे थोड़ा सा बड़ा होगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, इसको पेज को मैं ऊपर करूँ, पहले पहले मैं एल एच एस लेकर चलूंगी, एल एच एस को अलग सॉल्व करूंगी, ठीक है। एक साथ L H S R H S solve नहीं हो पाएगा। एल एच एस हमारा क्या है, एक्स माइनस फोर का पावर फोर, ठीक है। तो एल, एल एच एस हमारा क्या है, x minus, x minus four का पावर फोर, और एक्स की वैल्यू क्या है हमारी, यहाँ पर एक्स की वैल्यू रखिए वह है टू प्लस टू वाई, यही ना है, ये जो एक्स की वैल्यू आई है, क्या लेके चल रहे हैं दूसरा वैल्यू है टू प्लस टू वाई। तो यहाँ पर एक्स की जगह टू प्लस टू वाई रखा, फिर क्या माइनस फोर, अब इस पर पावर फोर दिया हुआ लगा दिया, ठीक है। अच्छा ये टू है, ये माइनस फोर है, ये प्लस टू है, तो प्लस माइनस माइनस फोर में से टू गया तो क्या बचा, टू बचा, लेकिन फोर बढ़ा है तो यहाँ निगेटिव साइन, फिर क्या है प्लस, ये बच रहा है टू वाई, लिखिए यहाँ पर, और इस पर पावर क्या दिया हुआ, फोर दिया हुआ, ये है ना। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। तो मैं क्या करूँगी, ये प्लस टू आई है तो उसको पहले लिख दीजिए और ये माइनस टू बाद में लिख दीजिए का पावर फोर, ठीक है, यह समझ में आया। अब हम देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, पेज ऊपर कीजिए, यह है हमारे पास। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये टू आई माइनस टू लिखिए, ठीक है। इस फोर को हम टू इंटू टू तो लिख ही सकते हैं, टू टू जब फोर होता है ना, टू, तो टू इंटू टू लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, टू आई मैंने सब समझा दिया है, पावर एंड एक्सपोनेंट का फॉर्मूला यूज हो रहा है। ये वाला जो टू है वो हम क्या करेंगे, इसके साथ पावर में लगा देंगे, और ये वाला जो टू बच रहा है बड़ा वाला ब्रैकेट लगा के ब्रैकेट के बाहर पावर में लगा देंगे टू, ठीक है। ये आपको समझ में आया। और वैसे भी ये टू ये टू दोनों पावर इंटू होके यहाँ पर पावर फोर ही तो आ जाएगा, ठीक है ना, सेम वही चीज़ आ जाएगी, ठीक है। अब ये आया, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर क्या दिया हुआ है हमारा, टू आई माइनस टू का होल स्क्वायर, ये क्या दिया हुआ है, टू आई माइनस टू का होल स्क्वायर। तो इसको ए मान लीजिए, इसको बी मान लीजिए, तो ये बिल्कुल ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मेट में है। तो यहाँ पर इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square minus two A B plus B square, यही ना होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ, यहाँ पर ये बड़ा वाला ब्रैकेट लगाइए, तो ये क्या है, ये टू आई माइनस टू का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगेगा ए स्क्वायर, ए स्क्वायर यानी कि टू आई का square minus two A B, तो ए हमारा क्या है, टू आई है, बी हमारा क्या है, ये टू है प्लस ये क्या है बी स्क्वायर, तो बी क्या है टू और इस पर स्क्वायर लगा दीजिए, ठीक है। होल ब्रैकेट बड़ा लगा, अब ये वाला तो पावर हम यहाँ लगाएंगे तो यहाँ मैंने लगा दिया, ठीक है। पेज अब ऊपर कर रहे हैं, यह है हमारे पास। अब देखिए यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, टू आई का होल स्क्वायर, तो टू आई का होल स्क्वायर, तो यहाँ होल स्क्वायर तो पहले टू को इंटू कीजिए, टू टू जब फोर, और आई को दो बार इंटू कीजिए तो I into I I square होता है, मैंने लिख दिया यहाँ पर माइनस। अब इसको इंटू कीजिए तो देखिए टू टू और ये टू, टू टू जब फोर, फोर टू जब एट, एट आई हुआ, प्लस ये हमारा क्या है टू का, टू का स्क्वायर यानी कि टू टू जब फोर यही हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे होल ब्रैकेट लगा के ये स्क्वायर तो हम लगाएंगे, ठीक है। अच्छा अब यहाँ पे देखिए ये ब्रैकेट लगाइए, यहाँ पर ये क्या है फोर, अब ये क्या है आई स्क्वायर, तो आपने इलेवंथ में पढ़ा होगा जो आई स्क्वायर होता है ना वो माइनस वन के बराबर होता है, तो ये आई स्क्वायर है, इसकी जगह हम क्या लिखेंगे माइनस वन, ठीक है। माइनस ये क्या है एट आई प्लस फोर, ये आपको समझ में आया, इस पे स्क्वायर लगा हुआ है, ठीक है। तो ये फोर इंटू माइनस वन ये क्या हो जाएगा माइनस फोर हुआ, और ये क्या है माइनस एट आई है, और ये क्या है प्लस फोर है। अब इसमें ये वाला ब्रैकेट छोटा वाला लगा दीजिए और ये पावर टू तो हम लेकर चलेंगे। ये आपको समझ में आया? मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ये आपको समझ में आया। अब देखिए ये माइनस फोर है, ये प्लस फोर है, कैंसिल, तो हमारे पास अंदर क्या बच रहा है माइनस एट आई बच रहा है। अब इस पर क्या है पावर स्क्वायर लगा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि माइनस एट आई को हम दो बार इंटू करेंगे तो minus eight I into again minus eight I. अब क्योंकि निगेटिव में है ना तो इसलिए इसे ब्रैकेट लगा के लिखिए, ठीक है। तो देखिए ये आप कैसे इंटू करेंगे, देखिए ये माइनस और ये माइनस, ये माइनस माइनस तो प्लस हो गया, प्लस लगाइए। अब एट और एट इंटू कीजिए तो एट एट जब क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर। अब ये आई है और ये आई है तो आई इंटू आई क्या होता है आई स्क्वायर होता है। ये आपको समझ में आया। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ तो हमारे पास क्या आया plus sixty four I square, तो प्लस लिखने की जरूरत नहीं, हमारे पास आया सिक्सटी फोर आई स्क्वायर। और मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आई स्क्वायर जो होता है माइनस वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा सिक्सटी फोर लिखिए और इस आई स्क्वायर की जगह क्या लिखिए माइनस वन, तो ये क्या हो गया sixty four into minus one क्या हो जाएगा माइनस सिक्सटी फोर। तो ये हमारा एल एच एस है, अभी तो हम एल एच एस लेकर चल रहे थे ना, मैं आपको दिखा दूं पेज नीचे करके, थोड़ा सा लेंदी है, ठीक है ना। देखिए यही था ना हमारा ये, ये देखिए ये एल एच एस, तो हमने अभी एल एच एस सॉल्व किया तो एल एच एस हमारा कितना आया माइनस सिक्सटी फोर आया। अब उसी तरीके से ये आर एच एस भी चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बड़ा होगा, मैं यहाँ पे इसको पेज को लेफ्ट साइड करती हूँ, ठीक है। तो आर एच एस लेके चलते हैं। आर एच एस क्या है हमारा एक्स का पावर फोर है ना, यही है ना हमारा। तो हमारा एल एच एस कितना आया, एल एच एस हमारा आया है माइनस सिक्सटी फोर, ये हमारा आर एच एस है। तो आर एच एस है तो एक्स की वैल्यू हम ये वाला चेक कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू रखिए टू प्लस टू वाई। अब इस पर पावर क्या लगा फोर। अब इसको सॉल्व करेंगे और एल एच एस के बराबर आ जाएगा, तो यानी कि हमारा ये एक्स का जो वैल्यू आया सही है। अब चलिए इसको अलग से सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर भी बिल्कुल सेम ऐसे करेंगे, टू प्लस टू वाई लिखिए और इस फोर को हम लिख देते हैं टू इंटू टू। अब आगे क्या करेंगे, टू प्लस टू वाई लिखिए और ये वाला जो टू है इसके साथ पावर में लगा दीजिए, फिर ये बड़ा वाला ब्रैकेट लगा के ये वाला टू ब्रैकेट के बाहर लगा दीजिए पावर में। ये आपको समझ में आया।
ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये टू प्लस टू वाई है, तो यहाँ पर ये देखिए इसको ए मान लीजिए टू को और टू आई को बी मान लीजिए, तो यहाँ पर जो फॉर्मूला लगेगा वो क्या है, बीच में प्लस है तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगेगा इस पूरे में। तो ये होता है A square plus two A B plus B square, ये होता है। तो फॉर्मूला लगाइए ए स्क्वायर, ए हमारा क्या है टू है, तो two square plus two A B, तो टू और ए क्या है टू, बी क्या है हमारा टू आई है लिखिए, फिर प्लस बी स्क्वायर, तो बी हमने क्या माना टू आई, तो टू आई का स्क्वायर, ठीक है। अब ये बड़ा वाला ब्रैकेट लगा के यहाँ पे देखिए ये पावर दिया हुआ है, तो यहाँ हम इसको लगाएंगे यहाँ पर, ये आपको समझ में आया। अब मैं पेज ऊपर कर रही हूँ, ठीक है। तो देखिए टू का स्क्वायर क्या जाएगा, टू टू जा फोर प्लस, देखिए इसको इंटू कीजिए two into two, two into two, तो ये तो पूरा एट हो गया, और ये आई है तो आई यहाँ लगाइए, प्लस टू आई का होल स्क्वायर, तो टू को दो बार इंटू कीजिए, टू टू जा फोर, और आई को दो बार इंटू कीजिए तो I into I I square हो जाएगा, जैसे x into x x square होता है। अब यहाँ होल ब्रैकेट, ये वाला ब्रैकेट लगाइए और ये जो पावर टू है यहाँ पे लेके चलिए इसको, ये तो हम लेके चलेंगे इसके साथ, ठीक है। ये आया, अब देखिए आगे हम क्या करेंगे, इसको ऐसे रहे, ये देखिए ये, ये फोर है प्लस ये क्या है एट, एट आई है प्लस फोर और ये आई स्क्वायर है, मैंने बता दिया आई स्क्वायर किसके बराबर होता है माइनस वन, तो इसकी जगह माइनस वन लिखेंगे। अब ये वाला ब्रैकेट लगाइए और ये जो पावर टू है यहाँ पर लगाइए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा four plus eight I, four into minus one minus four हुआ। अब ये ब्रैकेट लगा के यहाँ पे स्क्वायर लगाइए पावर, ठीक है ना। तो अब ये देखिए ये फोर और ये फोर कैंसिल, अब क्या बच रहा है एट आई का स्क्वायर बच रहा है, यही ना बच रहा है, ठीक है। तो ये क्या है एट आई का होल स्क्वायर, यानी कि एट आई को दो बार इंटू करेंगे ही ना, तो ये देखिए ये एट और ये एट, एट एट सिक्सटी फोर और ये आई और ये I, I into I I square हो गया। मैं यहाँ पे समझा दूं तो सिक्सटी फोर आई स्क्वायर आया है, तो सिक्सटी फोर और ये आई स्क्वायर किसके बराबर होता है माइनस वन, तो इसकी जगह माइनस वन रखिए, तो सिक्सटी फोर और इंटू माइनस वन क्या हो जाएगा माइनस सिक्सटी फोर, जो कि हमारा किसके बराबर है एल एच एस के बराबर। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं यहाँ पे देखो ये देखिए एल एच एस हमारा माइनस सिक्सटी फोर आया ना, और आर एच एस भी हमारा कितना आया माइनस सिक्सटी फोर आया। तो आप यहाँ देख सकते हैं एल एच एस और आर एच एस दोनों बराबर आया है, हमारा यहाँ पर चेक भी हो गया, प्रूफ भी हो गया। तो यानी कि हमारा जो ये सॉल्यूशन है, ये एक्स की जो वैल्यू टू प्लस टू आई है ये सही आई है। अब एक और तीसरा एक्स का वैल्यू और आया है जो कि उसको भी चेक करके देखना है, तो वो आप चेक करिएगा ये कौन सी वैल्यू, ये वाली टू माइनस टू आई, ये एक बच रहा है ना, तो इसको भी आप चेक करेंगे, इसको आप चेक करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका चेक करने पर एल एच एस और आर एच एस बराबर आया है कि नहीं। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।